आज की इस अईतियासिक कारकम इस पर पुरे देश की द्रश्टी है सभी देश वासी इस समय इस कारकम से जुड़े हुए है मैं इस अईतियासिक छन के साक्षी बन रहे सभी देश वासियों का रदय से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ इस अईतियासिक छन में मेरे साथ मंत्री मंदल के मेरे साथी स्री हरदीप पुरी जी किशन डेडी जी अर्धुन राम मेगबाल जी मिनाक्षी लेखी जी कौशल किसोर जी आज मेरे साथ मंद पर उपस्तित है आज हम गुजरे हुए कल को छोड़ कर आने वाले कल की तस्वीर में नए रंग भर रहे हैं आज जो हर तरफ ये नई आभा दिख रही है वो नए भारत के आत्म विश्वास की आभा है गुलामी का प्रतीक किंजवे यानी राजपत आज से इत्यास की बात हो गया है हमेशा के लिए मिट गया है आज करतब यपत के रूप में नए इतिहास का स्रजन हुआ है मैं सभी देशवासियों को आज़ादी के इस अमरित काल में गुलामी की एक और पहचान से मुक्ति के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों आज इंडिया गेट के समीप हमारे राष्ट नायक नेता जी सुभाज चंद्रबोज की विशाल प्रतिमा भी मुर्ति भी स्थापित हुई है गुलामी के समय यहां ब्रिटीज राष्ट सत्ता के प्रतिमा लगी हुई थी आज देश ने उसी स्थान पर नेता जी की मुर्ति की स्थापना करके आधुनिक और शसक्त भारत की प्राण प्रतिष्टा भी कर दी है वाकई यह आउसर अइतिहासिक है यह आउसर अभूत्पुर्व है हम सभी का सौभा क्या है कि हम आज का ये दिन देख रहे हैं इसके साक्षी बन रहे हैं साथ क्यों सुभाच चंद्र बहुत ऐसे महामानों थे जो पाथ और संसाधनों की चनोती से परे थे उनकी स्विकारियता ऐसी थी कि पुरा विश्वर उन्हें नेता मानता था उनमें साहस था स्वाभिमान था उनके पास विचार थे विजन था उनके नेत्रुत्वकी चंद्धा थी नीतियां थी नेता जी सुभाज कहा करते थे भारत वो देश नहीं जो अपने गवरों मई इतिहास को बुला दे भारत का गवरों मई इतिहास हर भारतिये के खून में है उसकी परंपराओं में है नेता जी सुभाष भारत की विरासत पर गर्व करते थे और भारत को जल्द से जल्द आधुनिक भी बनाना चाहते थे अगर आजादी के बाद हमारा भारत सुभाष बाबू की रहा पर चला होता तो आज देश कितनी उचाईओं पर होता लेकिन दुर्भाग्य से आजादी के बाद हमारे इस महानायक को भुला दिया गया उनके विचारों को उनसे जुड़े प्रतिकों तक को नजर अंदाज कर दिया गया सुभाष बाबू के एक सो पटीसवे जेंती वर्ष के आयोजन के अउसर पर मुझे कोलखता में उनकी घर जाने का सौभागी मिला था नेताजी से जुड़े स्थान पर उनकी जो अनन्त उर्जा थी मैंने उसे महसूस किया आज देश का प्रयास है कि नेताजी की वो उर्जा देश का पत्ध प्रदर्शन करे कर्तध्य पत्पर नेताजी की प्रतिवा इसका माध्यम बनेगी देश की नितियों और निर्णयों में सुभाज बाबु की च्छाप रहे ये प्रतिमा इसके लिए प्रेरना स्रोत बनेगी बहनों पिछले आठ वर्षों में हमने एक के बार एक ऐसे कितने ही निर्णय लिये हैं जिन पर नेताजी के आदर्शों और सपनों की च्छाप है नेताजी सुभास अखंड भारत के पहले प्रधान थे जुनों ने उन्नी सो सैटाली से भी पहले अन्दमान को आजहात कराकर तिरंगा फैराया था उस वक्त उन्होंने कलपरा की थी कि लाल कीले पर तिरंगा फैराने की क्या अनुभूती होगी इस अनुभूती का साक्षापकार मैंने स्वयम किया जम मुझे आजाधिन सरकार के 75 बर्ष होने पर लाल कीले पर तिरंगा फैराने का सवहाग्य मिला हमारी ही सरकार के प्रयास से लाल किले में नेता जी और आजाद हिंद फोज से जुड़ा मुजियम भी बनाया गया है साथियों मैं वो दिन भूल नहीं सकता जब 2019 में गणतंत्र दिवस की परेड में आजाद हिंद फोज के सिपाईयों ने भी हिस्सा लिया था इस सम्मान का उने दसकों से इंतजार था अंडमान में जिस थान पर नेता जी ने तिरंगा फैराया था मुझे वहाँ भी जाना था जाने का आउसन मिला तिरंगा फैराने का सौभागे मिला वो ख्षान हर देश मात्री के लिए गर्व का ख्षान था भाई और भेनों अन्दमान के वो दीप जिसे नेता जी ने सबसे पहले आजादी दिलाई थी वो भी कुछ समय पहले तक गुलामी की निशानियों को ढोने के लिए मजबूर थे आजाद भारत में भी उन दिपों के नाम अंग्रेजी शाशकों के नाम पर थे हमने गुलामी की उन निशानियों को मिटा कर इन दिपों को नेताजी सुभाज से जोड़ कर भारतिये नाम दिये भारतिये पहचान दिये शाथियों आजादी के 55 वर्ष पूरे होने पर देश ने अपने लिए पंच प्राणों का विजन रखा है इन पंच प्राणों में विकास के बड़े लक्षों का संकल्प है करतव्यों की प्रेणा है इसमें गुलामी की मानसिक्ता के त्याक का आवान है अपनी विरासत पर गर्व का बोध है आज भारत के आदर्ष अपने है आयाम अपने है आज भारत के संकल्प अपने है लक्ष अपने है आज हमारे पच अपने है हमारे प्रतीक अपने है और साथियों आज अगर राजपत का स्तीत तो समाप्त होकर करतव्यों पस बना है आज अगर जोर्ज पंच्यम की मूर्ती के निशान को हटा कर नेता जी की मूर्ती लगी है तो ये गुलामी की मानसित्ता के परित्याक का पहला उदारन नहीं है ये ना सरुआत है ना अंत है ये मन और मानस की आज़ादी का लख्स हासिल करने तर निरंतर चलने वाली संकल पर यात्रा है बेश के प्रधान मंत्री जहां रहते आये हैं उस जगह का नाम रेशकोस रोड से बदल कर लोकल्यान मार्ग हो चुका है हमारे गंतरतर दिवस समारों में अब भारतिय वाध्यय यंत्रों की भी गुंज सुनाई देती है बितिंग तरीट्रीट सेरीमनी में अब देश भक्ति से स्थरोबार गीतों को सुनकर हर भारतिय आनंद से भर जाता है अभी हाली में भारतिय नव से नाने भी गुलामी के निशान को उतार कर चत्रपति सिवाजी महराज के प्रतिक को दारन कर लिया नेशनल वार मेंबोरियल बना कर देश ने समस्त्र देश वाज्यों की बर्सों पुरानी इच्छा को भी पूरा किया साथ्यों यह बढ़लाओ केवल प्रतिकों तक ही सिमित नहीं है यह बढ़लाओ देश की नित्यों का भी हिस्सा बन चुका है आदेश अंग्रेजों के जमाने से चले आ रहे सैकड़ों कानूनों को बदल चुका है भारतिय बजट जो इतने दसकों से बिटिश समस्त के समय का नुसन कर रहा था उसका समय और तारिक भी बदल गई है राष्ट्रिय सिक्षा निति के जरिये अब विदेशी भासा की मजबूरी से भी देश के युवाओं को आजहात किया जा रहा है यानि आज देश का विचार और देश का वेहवार दोनों गुलामी की मानसिक्ता से मुक्त हो रहे है यह मुक्ती हमें विफसित भारत के लक्स तकर लेकर के जाएगी साथियो महा कभी भरतियार ने भारत की महानता को लेकर तमिल भासा में बहुती सुन्दर कभीता लिखी थी इस कभीता का शिर्षग है पारु कुले नल्ल ना इंगल भारत नाड़ महा कभी भरतियार की यह कभीता हर भारतिये को गर्व से भर देने वाली है उनकी कभीता का अर्थ है हमारा देश भारत पुरविश्व में सबसे महान है ग्यान में अज्ञात्म में गरिमा में अन्नदान में संगीत में सास्वत कवीताओं में हमारा देश भारत पुरे विश्व में सबसे महान है वीरता में सेनाओं के शावरिय में करुणा में दूसरों की सेवा में जिवन के सत्य को खोजने में वैज्ञानी के नुसंदान में हमारा देश भारत पुरे विश्व में सबसे महान है ये तविल तमिल कभी भरतियार का उनकी कविता का एक एक शब्द एक भाव को अनुभाव कीजिए साथियों गुलामी के उस कालखन में ये पुरे विश्व को भारत की हुंकार थी ये हमारे स्वातंत्र सेनानियों का आवान था जिस भारत का वर्णर भरतियार ने अपनी कविता में किया है हमें उस सर्वस्रेश्ट भारत का निर्मान करके ही रहना है और इसका रास्ता इस करतव्यपत से ही जाता है साथियों करतव्यपत केवल इड़ पत्थरों का रास्ता भर नहीं है ये भारत के लोग तांत्रिक अतीत और सर्वकालिक आदर्सों का जीवन तमार्ग है यहां जब देश के लोग आएंगे वो नेता जी की प्रतिमा नेशनल वार मेमोरियल ये सब उन्हें कितनी बड़ी प्रेणा देंगे उन्हें करतव्यपोत से ओत प्रोत करेंगे इसी स्थान पर देश की सरकार काम कर रही है आप कल्पना के रिए देश ने जिने जनता की सेवा का दाई तो सोपा हो उन्हें राजपत जनता का सेवक होने का ऐसास कैसे कराता अगर पत ही राजपत हो तो यात्रा लोक मुखी कैसे होगी राजपत ब्रिटीस राज के लिए था जिन के लिए भारत के लोग गुलाम थे राजपत की भावना भी गुलामी का प्रतीक थी उसकी संवरचना भी गुलामी का प्रतीक थी आज इसका आर्किटेक्शर भी बढ़ला है और उसकी आत्मा भी बदली है अब देश के साउसत, मंत्री, अधिकारी जब इस पत से गुजरेंगे तुने कर्तब्य पत से देश के पती कर्तब्यों का बोध होगा उसके लिए नई उर्जा मिलेगी, प्रिणणा मिलेगी नेशनल बॉर्न मेमोरियल से लेकर कर्तब्य पत से होते हुए राष्ट्र पती भवन का ये पूरा खेत्र उनमें नेशन फर्स्ट राष्ट ही प्रथम इस भावना का प्रवाः पती पल संचारित होगा साथ्यों, आज के इस आउसर पर मैं अपने उन स्रमिक साथ्यों का विशेश आभार व्यक्त करना चाहता हूँ जिनोंने कर्तब्य पत को केवल बनाया ही नहीं है बलकि अपने स्रम की प्राकास्टा से देश को कर्तब्य पत दिखाया भी है मुझे अभी उन स्रम्जिवियों से मुलाकात का भी आउसर मिला उनसे बात करते समाएं मैं मैसूस कर रहा था कि देश के गरीब मजदूर और सामान ये मानवी के भीतर भारत का कितना भव्य सपना बसा हुआ है अपना पसीना अब हाते समयें वो उसी सपने को सजीव कर देते हैं और आज जब मैं इस अवसर पर मैं उन्हार गरीब मजदूर को भी देश की तरफ से धन्यवाद करता हूँ उनका अभिननन करता है जो देश के अभूत्पर विकास को ये हमारे स्रमीग भाई गती दे रहे हैं और जब मैं आज इन स्रमीग भाई बेरों से मिला तो मैंने उन्से कहा है कि इस बार 26 जन्वरी को जिनों ने यहां पर काम किया है जो स्रमीग भाई है वो परिवार के साथ मेरे विशेश अतिती रहेंगे 26 जन्वरी के लिखाएगा मुझे संतोस है कि नए भारत में आज स्रम और स्रम जिवियों के सम्मान की एक संस्कृती बन रही है एक परंपरा पुनर जिवित हो रही है और साथियों जब नीतियों में सम्मेदन सिलता आती है तो निरे भी उतने ही सम्मेदन सिल होते चले जाते हैं इसलिए देश अब अपनी स्रम शक्ति पर गर्व कर रहा है स्रम एव जैते आज देश का मंत्र बन रहा है इसलिए जब नारस में काशी में विश्वनाद्धाम के लोकारपन का अलोकिक अउसर होता है तो स्रम जिवियों के सम्मान में भी पुष्प वर्षा होती है जब प्रयाग राज कुम का पवित्र परव होता है तो स्रमिक सच्छता कर्मियों का अभार व्यक्त किया जाता है अभी कुछ दिन पहले ही देश को स्वदेश सी विमान वहाग युद्धपोत आइनस विक्र सम्मान के निर्मान में दिन रात काम करने वाले स्रमिक भाए बैनों और उनके परिवारों से मिलना का आऊसर मिला दा मैंने उसे मिलकर उनका भार वेक्टिंग स्रम्प के सम्मान के परंपरा देश के सवस्कारों का अमीठ हिस्सा बन रही है आपको जानकर अच्छा लगेगा कि नई सवस्कार के निर्मान के बाद उसमें काम करने वाले समीकों को भी एक विशेज गैलेरी में स्थान दिया जाएगा ये गैलेरी आने वाली पीडियों को भी याद दिलाएगी कि लोग तंत्र की नियू में एक और समिदान है तो दूसरी और स्रमिकों का योगदान भी है यही प्रेणा हर एक देश्वासी को एक कर्तव्य पद भी देगा यही प्रेणा स्रम से सफलता का मार्ग प्रसस्त करेगी साथियों हमारे ब्यहवार में हमारे संसादनों में हमारे सादनों में हमारे इंफ्रास्टेक्टर में आधुनिक ताका इस अमरुदकार का प्रमुक्ष लक्ष है और साथियों जब हम इंफ्रास्टेक्टर की बात करते हैं तो अधिकतर लोगों के मन में पहली तस्वीर सडकों या फ्लाइ ओवर की हो जाती है लेकिन आधुनिक होते भारत में इंफ्रास्टेक्टर का विस्तार उससे भी बहुत बड़ा है उसके बहुत पहलू है आज भारत सोशल इंफ्रास्टेक्टर ट्रांस्पोर्ड इंफ्रास्टेक्टर डिजिटल इंफ्रास्टेक्टर के साथ ही कल्चरल इंफ्रास्टेक्टर पर भी उतनी ही तेजी से काम कर रहा है मैं आपको सोचल इंफल सेक्टर का उधार देता हूँ आज देश में एम्स की संग्या पहले के मुकाबले तीन गुना हो चुकी है मेडिकल कॉलेजों की संग्या में भी पतात प्रतिशत की ब्रुक्ति हुई है यह दिखाता है कि भारत आज अपने नागरिकों के स्वात को बैतर बनाने के लिए उन्हें मेडिकल की आधुरिक सुविधाय पहुचाने के लिए किस तरह काम कर रहा है आज देश में नई आईटीस ट्रिपल आईटी वेग्यानिक सांस्ताओं का अधुनिक नेटवर्क लगातार विस्तार किया जा रहा है तैयार किया जा रहा है बीते तीन वर्स हों साड़े छे करोड से जादा ग्रामिन घरों को पाइप से पानी की सप्लाई सुनिश्चित की गई है आध देश के हर जीले में 75 अमरित सरोवर बनाने का महा भियान भी चल रहा है भारत का ये सोशल इंफ्रसक्टर सामाजिक न्याय को और सम्रुद्ध कर रहा है साथियों ट्रांस्पोर्ट इंफ्रसक्टर के विकास पर आज भारत जितना काम कर रहा है उतना पहले कभी नहीं हुआ आज एक तरफ देश भर में ग्रामीन सरकोर का निर्मान हो रहा है तो भही रिकॉर्ड संख्या में आदुनिक एक्सप्रेस में बनाए जा रहा है आज देश में तेजी से रेलिवे का इलेक्टिफिकेशन हो रहा है तो उतने ही तेजी से अलग-अलग शहरों में मैट्रों का भी विस्तार हो रहा है आज देश में अन्यों को नए एरपोर्ट बनाए जा रहा है तो वाटर वे के संख्या में भी अभूत्पुरों वृद्धि की जा रहा है दिजीटल इंफ्रसेक्टे के निर्माद में तो भारत आज पूरे विश्व के अगरणी देशों में अपनी जगा बना चुका है डेड़ लाज से ज़दा पंचयतों तक अप्टिकल फाइबर पहुचाना हो डिजीटल पेमेंट के नए रिकॉर्ड हो भारत की डिजीटल प्रगेति की चर्चा पुरी दुनिया में हो रही है भाई और बेहनों इंफ्रासेक्टर के इंकारियों के बीच भारत में कल्चिरल इंफ्रासेक्टर पर जो काम किया गया है उसकी उतनी चर्चा नहीं हो पाई है प्रसाद स्कीम के तहट देश के अनेकों तिर्थ स्थलों का पुनरवधार किया जा रहा है काशी, केदारनाथ, सोमनाथ से लेकर करतारपुर साथ कोरिडर तक के लिए जो कारिय हुआ है वो अभुत्पुरवा है और साथियों, जब हम कल्चरल इंफ्रसेक्टर की बात करते हैं तो उसका मतलब सिर्वास्ता की जगों से जुड़ा इंफ्रसेक्टर ही नहीं है इंफ्रसेक्टर जो हमारे इतियास से जुड़ा हुआ हो जो हमारे राष्ट नायक और राष्ट नायकाओं से जुड़ा हुआ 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 ह एक राष्ट के तोर पर हमारी संस्कृति क्या है हमारे मुल्य क्या है और कैसे हम इने सहज रहे है एक आकांची भारत सोचल इंफ्रसेक्टर ट्रांस्पोर्ड इंफ्रसेक्टर डिजिटल इंफ्रसेक्टर के साथ ही कल्चरल इंफ्रसेक्टर को गति देते हुए तेज प्रग दिक कर सकता है मुझे खुशी है कि आज करतब बेपत के रुक में देश को कल्चिरल इंफ्रसेक्टर का एक और बहतरी नुदारन मिल रहा है आर्किटेक्टर से ले कर गए आदर्शों तक आपको यहां भार की संस्कृति के दर्शन भी होगे और बहुत कुछ सिखिने को भी म में लेगा मैं देश के हर नागरी कावान करता हूँ आप सभी को आमंतन देता हूँ आईए इस नव निर्मित करतब यपत को आकर देखिए इस निर्मान में आपको वविश्य का भारत नजर आएगा यहां की उर्जा आपको हमारे विराट राष्ट के लिए एक नया विजन देगी एक नया विश्वास देगी और कल से लेकर के अगले तीन दिन एने शुकर शनी और रवी तीन दिन यहां पर नेता जी सुभास बाबू के जीवन पर आधारी शाम के समय ड्रोन शो भी आयोजन होने वाला है आप यहां आईए अपने और अपने परिवार की तस्वीरे खीचिए सेल्पी लीजिए इन्हें आप हैश्टेग करतब यपत्से सोसिल मीडिया पर पर जरूर अपलोड करें मुझे पता है यह पूरा खेत्र दिल्ली के लोगों की धर्कन है यहां शाम को बड़ी संख्य में लोग अपने परिवार के साथ आते हैं समय भी बिताते हैं करतब यपत्स की प्लानिंग डिजाइनिंग और लाइटिंग इसे ध्धान में रखते हुए भी की गई है मुझे विश्वास है करतब यपत्स की प्रेणा देश में करतब यपोद का जो प्रभाव पैदा करेगी यह प्रभाव ही हमें नए और विक्सित भारत के संकल्ब की सिद्धी तक ले कर जाएगा इसी विश्वास के साथ आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत धन्वाद करता हूं मेरे साथ बोलेंगे मैं कहूंगा नेता जी आप बोलिये अमर रहे अमर रहे नेता जी नेता जी अमर रहे अमर रहे भारत माता की वंदे आप बहुत बहुत धन्यवाद